नमस्कार, मैं हूं शिल्पा पाठक। bihar hour में आपका स्वागत है। आज 20 जुलाई और बढ़ते बिहार की 25 बड़ी खबरें की ओर। जेईई मेन तीसरे चरण की परीक्षा आज से शुरू। कोविड-19 महामारी के कारण स्थगित तीसरे चरण की संयुक्त प्रवेश परीक्षा मेन आज 20 जुलाई से शुरू हो चुकी है। परीक्षा 25 जुलाई तक चलेगी। वहीं जेईई मेन 2021 चौथे चरण की परीक्षा 26, 27 और 1 से 2 सितंबर 2021 को आयोजित की जाएगी। इस परीक्षा के लिए फेस मास्क अनिवार्य है। उम्मीदवारों को परीक्षा केंद्र पर सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना होगा। परीक्षा हॉल में उम्मीदवार हैंड सैनिटाइजर ले जा सकते हैं। उम्मीदवारों को किसी प्रकार का मेटालिक आइटम नहीं पहनना होगा। मोटे सोल वाले जूते की भी स्टूडेंट पहनकर नहीं आ सकते। वुमेन मिलिट्री पुलिस में सोल्जर की भर्ती आवेदन की आज अंतिम तारीख। इंडियन आर्मी की ओर से वुमेन्स मिलिट्री पुलिस भर्ती 2021 के लिए स्टेशन पोस्टर 20 जुलाई को बंद कर दिया जाएगा। जी हां, इस भर्ती प्रक्रिया के जरिए वुमेन्स मिलिट्री पुलिस में सोल्जर जनरल ड्यूटी के लिए 100 पद पर भरा जाएगा। भारतीय सेना की ओर से जारी नोटिफिकेशन के अनुसार इस भर्ती प्रक्रिया का हिस्सा बनने के लिए अभ्यर्थी किसी मान्यता प्राप्त स्कूल या सरकारी स्कूल से कक्षा 10 से लेकर 45% के पास अनिवार्य होना अनिवार्य जरूरी है। वुमेन्स के साथ ही मिलिट्री पुलिस के लिए आवेदन करने वाले उम्मीदवार की उम्र 17 से 21 साल के बीच होनी चाहिए। पिछले साल ही उम्मीदवारों की आयु 152 सेमी होना अनिवार्य बताया जा रहा है। भारतीय नौसेना में नाविक के 350 पदों पर भर्ती के लिए करें अप्लाई। भारतीय नौसेना ने नाविक के 350 पदों पर भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया से शुरू कर दी। इच्छुक कैंडिडेट्स इन पदों के लिए 23 जुलाई तक आवेदन कर सकते हैं। इन पदों के लिए कैंडिडेट्स का सिलेक्शन लिखित परीक्षा के आधार पर किया जाएगा। इच्छुक कैंडिडेट्स इन पदों के लिए तय तारीख तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इन पदों के लिए आवेदन करने वाले कैंडिडेट्स 10वीं पास होने चाहिए। एजुकेशन क्वालिफिकेशन से ज़्यादा जानकारी की नोटिफिकेशन देख सकते हैं। आवेदन शुरू होने की अंतिम तारीख 23 जुलाई है। यूजीसी सेंट्रल यूनिवर्सिटी में एडमिशन के लिए नहीं होगा common entrance test. University grant commission ने बड़ी घोषणा करते हुए जानकारी दी है कि साल एंट्रेंस यूनिवर्सिटी में एडमिशन के लिए टेस्ट का आयोजन नहीं किया जाएगा। आयोग ने कहा कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी के साथ ही कॉमन एंट्रेंस टेस्ट को एकेडमिक ईयर 2022-23 से लागू किया जा सकता है। इस बारे में जानकारी देते हुए यूजीसी ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर पोस्टर शेयर किया है। साथ ही पोस्ट में कोरोना महामारी को देखते हुए केंद्रीय विश्वविद्यालय में एकेडमिक 2021-22 के दौरान एडमिशन प्रोसेस पिछले अभ्यास के मुताबिक जारी रखी जा सकती है। Central university common entrance test अगले एकेडमिक सेशन 2022-23 से लागू किया जा सकता है। देश में 38,319 नए मरीज मिले, 38,521 हुए ठीक और 501 की हुई मौत। देश में कोरोना के नए मरीज ठीक होने वाले की संख्या के साथ ही लगातार स्थिर हो रही है। पिछले 24 घंटे में 38,319 मरीजों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। 38,521 मरीज ठीक हुए, जिसमें 501 ने जान गंवाई। राहत की बात है कि लगातार पांचवें दिन मौत का आंकड़ा 600 से कम हो गया, जिसमें से 13 जुलाई को सिर्फ 25 लोगों ने इस महामारी से जान गंवाई है। देश में अब 4.49 लाख मरीजों का इलाज चल रहा है। देश में 8 राज्यों में पूर्ण लॉकडाउन जैसी पाबंदी, इसमें पश्चिम बंगाल, हिमाचल प्रदेश, झारखंड, उड़ीसा, तमिलनाडु, मिजोरम, गोवा और पंजाब के साथ ही है। यहाँ पर लॉकडाउन जैसी कड़े प्रतिबंध लगाए जा रहे हैं। बिहार में मिले 81 नए मरीज, 2 अंकों में पहुंचे संक्रमितों का आंकड़ा। बिहार में कुल 81 मरीजों के साथ पाए गए हैं। पटना और दरभंगा में कोरोना संक्रमितों का आंकड़ा एक बार फिर से तिहाई नंबर पर पहुंच गया है। लापरवाही बरतने के बाद कोरोना संक्रमण का संकट और अधिक गहराता दिख रहा है। हालांकि फिलहाल 13 जिलों में नए पॉजिटिव नहीं मिलने की राहत बात आई है सामने। बिहार में 13 जिलों में सोमवार को एक भी नया कोरोना पॉजिटिव नहीं आया है। इसमें अररिया, अरवल, बांका, बक्सर, जहानाबाद, Gaya, मुंगेर, नवादा, रोहतास, शिवहर, सिवान, वैशाली, पश्चिम चंपारण जिला शामिल है। साथ ही किसी भी अन्य राज्य में किसी भी तरह के कोरोना मरीज नहीं पाए गए हैं। हालांकि कुछ नए मरीजों की पहचान 81 में पाई गई है। साथ ही 16 और दरभंगा में 14 के साथ ही 38 जिले से तिहाई अंक में कोरोना मरीज पाए जाने में पटना, दरभंगा ही शामिल है। वहीं रिकवरी रेट 98.97% पहुंच गई है। 8 नदियां लाल निशान पार, भारी बारिश से सूबे में बाढ़ का संकट। बिहार में मानसून के दोबारा सक्रिय होने से प्रदेश के कई जिलों में भारी बारिश एक बार फिर से शुरू हो गई। सूबे की नदियों में जल स्तर बढ़ोतरी होने के साथ ही बाढ़ की समस्या गहराने लगी है। राज्य की 8 नदियां लाल निशान के ऊपर बह गई है। वहीं 24 घंटे में अंदर हुई बारिश से कई नदियों को जल से वापस खतरे के निशान से ऊपर बहने लगी है। राज्य की 8 नदियां लाल निशान के ऊपर बह गई है। नेपाल, उत्तर बिहार के जल ग्रहण क्षेत्र में लगातार हो रही बारिश से कई नदियों में उफान है। वहीं बारिश के हालात को देखते हुए अनुमान लगाया जा रहा है कि 72 घंटे के अगर अंतर बागमती, अधवारा और महानंदा नदी का जलस्तर कई स्थानों पर लाल निशान के पार हो जाएगा। कोसी नदी गलखड़िया के साथ ही लाल निशान में 102 सेंटीमीटर के ऊपर चली गई है। वहीं गंडक नदी गोपालगंज में खतरे के निशान से 72 के ऊपर चली गई। बिहार के प्रमुख नदियों की एक बड़ी गंडक के साथ ही तेवर बरकरार। Muzaffarpur में यह नदी लाल निशान से 44 सेमी, समस्तीपुर में 206 सेमी और रोहतास में 298 सेमी ऊपर बह गई है। गड़क बूंदी गंडक के साथ ही पानी बहने के साथ ही चंपारण जिले में बाढ़ का संकट और अधिक गहराने लगा है। संजय राउत के बयान पर भड़के मुख्यमंत्री, बोले मैं नोटिस भी नहीं लेता। सोमवार को दूसरी बार नीतीश कुमार जनता के दरबार पर पहुंचे। इस दौरान बड़ी संख्या में लोगों की समस्याओं को सुना निपटारा किया। कार्यक्रम खत्म होने के बाद नीतीश ने पत्रकारों से बातचीत की। इस दौरान शिवसेना की जनसंख्या कानून पर दिए गए बयान से जुड़े एक सवाल पर सीएम भड़क गए। शिवसेना नेता संजय राउत के बीजेपी से नीतीश से समर्थन लेने की बात पूछे जाने पर मुख्यमंत्री ने कहा कि उसको कुछ समझ में है, वो कहाँ है पहले ये देखें, मैं तो उनका बयानों को भी नोटिस में नहीं लेता। 300 नर्सिंग संस्थानों पर शिकंजा कसने की तैयारी, 7 दिनों की मोहलत। बिहार में चलने वाले 300 से अधिक निजी नर्सिंग संस्थान सरकार का आदेश नहीं मानते। नर्सिंग संस्थान ना तो छात्रों का विवरण करते, न ही शिक्षक का। इतना ही नहीं कि यहाँ से वेबसाइट तक बनाने में दिलचस्पी नहीं है। बीते 2 वर्ष से निजी नर्सिंग संस्थानों के साथ ही यह हिदायत दी जा रही कि लेकिन कुछ छोड़ शेष ने भी इसका अमल करना मुशाबिर नहीं समझा। दरभंगा में बाढ़ से राहत कार्य में शिथिलता पर बेनीपुर सीओ पर हुई कार्रवाई। बाढ़ राहत कार्य में शिथिलता बरतने और वरीय पदाधिकारियों के आदेशों की अवहेलना करने को लेकर जिलाधिकारी डॉक्टर सत्य राज एसएम ने बेनी अंचलाधिकारी भुवनेश्वर झा को तत्काल जिला मुख्यालय स्थित प्रस्तावना प्रखालय के साथ ही योगदान करने का निर्देश दिया है। उनकी यह अलीनगर के सीओ बेनीपुर सीओ का कामकाज भी देखेंगे। बिहार पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन की मांग, जीएसटी के दायरे में लाए पेट्रोल डीजल।
पेट्रोल और डीजल का मूल्य सर्वोच्च स्तर पर उच्च पहुंचा जा रहा है, इसलिए अब जरूरी हो रहा है कि इसे जीएसटी के दायरे में लाया जाए। इसमें कीमतों में 30% की कमी आई है, बढ़ती महंगाई पर नियंत्रण पाया जा सका। वहीं बिहार पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन ने कहा कि पेट्रोल डीजल पर मिलने वाले डीलर कमीशन में 25% की वृद्धि होने के साथ ही जरूरत होती है, क्योंकि डीलर को अब तेल खरीदने के लिए बड़ी पूंजी लगानी पड़ी है। डीलर कमीशन जब तय हुआ तो वहां से कहा गया था कि हर 6 माह तक कीमतों में वृद्धि की समीक्षा होगी, कमीशन बढ़ाया जाएगा, लेकिन ना तो कीमतों को समीक्षा हो रही, ना ही कमीशन में वृद्धि हो रही है। एसोसिएशन के महासचिव विजेंद्र कुमार सिन्हा ने बताया कि पेट्रोल की कीमत 100 रुपये के पार पहुंच गई। हमें एक टैंकर के तेल खरीदने के पूर्व अपेक्षा 4 लाख रुपए से अधिक की पूंजी लगानी पड़ी है। इंडो नेपाल रेल प्रोजेक्ट का काम लगभग पूरा, ट्रायल रन शुरू। भारत सरकार की महत्वाकांक्षी इंडो नेपाल रेल परियोजना का लाभ लगभग पूरा हो चुका है। जल्द ही मधुबनी जिले के जयनगर रेलवे स्टेशन से जनकपुर कुर्धा के बीच रेलगाड़ी दौड़ने लगेगी। जयनगर जनकपुर रेल लाइन पर ट्रायल भी शुरू कर दिया गया। जनकपुर धाम से खूबसूरत नज़ारे को करीब से निहारा अब आसान हो जाएगा। वहीं पूजा अर्चन के साथ ही जनकपुर के जानकी मंदिर पहुंचने में श्रद्धालु की परेशानी भी जल्द दूर होने की संभावना की जाए। दरअसल मधुबनी जिले में नेपाल बॉर्डर से सटे जयनगर और नेपाल के जनकपुर कुर्ता के बीच 34 किलोमीटर लंबी रेल लाइन का काम पूरा हो चुका है। साथ ही रेलवे स्टेशन की यात्राओं के स्वागत के लिए वन संवर कर तैयार हो गया है। रविवार को जयनगर जनकपुर रेल लाइन पर ट्रायल भी शुरू हो गया। खासकर अवसर पर समस्तीपुर रेल मंडल के डीआरएम अशोक महेश्वरी ने भी जयनगर रेलवे स्टेशन पर मौजूद रहे। डीआरएम की माने तो रेल लाइन पर ट्रायल का पूरा काम होने के साथ ही जल्द इस रूट पर सेवा शुरू करने जाएगी। कोरोना की तीसरी लहर की तैयारी, 20 अगस्त तक 123 ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट। कोरोना की तीसरी लहर को देखते हुए बिहार सरकार इसकी तैयारी कर रही है। अगस्त तक पूरे बिहार में 123 ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट लगेगी। इसके साथ ही राज्य के सभी अस्पताल में और अन्य महत्वपूर्ण सरकारी अस्पतालों के साथ ही ऑक्सीजन प्लांट की सुविधा उपलब्ध हो जाएगी। ये बातें स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडेय ने आईजीएमएस में ऑक्सीजन प्लांट के उद्घाटन अवसर पर कही। इसका शुभारंभ पटना साहिब के सांसद रविशंकर प्रसाद ने किया। मौके पर सांसद ने कहा कि 233 लीटर क्षमता वाले प्लांट से 50 मरीजों को 24 घंटे ऑक्सीजन की आपूर्ति की जा सकती है। अस्पताल के निदेशक डॉक्टर आर्यन विश्वास ने कहा कि इसके अलावा 2 क्रायोजेनिक ऑक्सीजन प्लांट का निर्माण आईजीएमएस परिसर में किया जा रहा है। इसी महीने के अंत तक हो जाएंगे शुरू। मृत शिक्षकों के आश्रितों का अनुकंपा पर बहाल करने का रास्ता साफ। राज्य में नियोजन इकाई के मृत शिक्षकों के आश्रितों को अनुकंपा पर बहाल करने और उनके सृजित पदों पर रास्ता साफ हो जाएगा। महालेखाकार बिहार ने शिक्षा विभाग के संबंधित प्रस्ताव पर सहमति दे दी। हाल ही में विभाग के साथ ही 1172 विद्यालय सहायक को 1129 विद्यालय परिचायी पदों पर सृजन कर विभागीय सहमति ली गई थी। इस पर वित्त विभाग से सहमति कर महालेखा के पास पहुंचा गया था। शिक्षा विभाग के उप सचिव अरशद रिफोस के मुताबिक राज्य के विद्यालय सहायकों एवं परिचयों में 50% पदों पर अनुकंपा बहाली सुनिश्चित है। सेवा काल में नियोजन इकाइयों में मृत शिक्षकों के आश्रित नियत भेजन पर वेतन का बहाल लिए जाएंगे। इसके साथ ही लाभ लेने के लिए आश्रित को से नियोजन इकाई में अनुकंपा बहाली के लिए आवेदन करना होगा और जहां पर उनके अभिभावक बहाल थे। जमीन विवाद के निपटारे के लिए नया प्रयास कर रही बिहार सरकार। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग जमीन विवाद के निपटारे के लिए कुछ नया प्रयास करने जा रही है। जी हां, इस समय हरेक शनिवार को अंचल स्तर पर सीओ, स्थानीय थानेदार बैठक करते, चौकीदार और दफ्तर अपने पंचायत की जमीनी विवाद की जानकारी देते हैं। मौके पर दोनों पक्ष मौजूद रहते। पंचायत के जरिए साधारण मामले सलटा दिए जाते। कोरोना संक्रमण में कमी आने के कारण बैठकों में रफ्तार बढ़ी, लेकिन एक नई समस्या आ गई। ग्रामीण हर तरह के मामले इसको लेकर बैठक आ जाते हैं। सबसे अधिक शिकायतें सड़क व सार्वजनिक जमीन के अतिक्रमण पर की जाती है। अच्छी बात है कि दोनों पक्षों को समझाकर इन मामलों का निपटारा हो जाता है। इसी तरह की बासगीत की जमीन पर कब्जा न मिलने या कब्जा मिलने के बाद बेदखल करने के मामले भी पर्याप्त संख्या में है। इनका निपटारा भी समय पर हो रहा है। पश्चिम चंपारण के शराब धंधेबाजों के खिलाफ कार्रवाई तेज। बगहा पुलिस जिला अंतर्गत रामनगर व बेतिया के लाहौरिया में विगत दिनों जहरीली शराब पीने से कई लोगों की मौत के बाद शराब धंधेबाजों के खिलाफ पुलिस ने कार्रवाई तेज कर दी है। बेतिया और बगहा पुलिस जिला के विभिन्न थाना क्षेत्रों की पुलिस फुल एक्शन में दिखाई दे रही है। जिले के देसी चुलाई शराब के साथ ही निर्माण, भंडारण, शराब तस्करी पर रोक, शराब भट्टी को ध्वस्त करने, शराब से जुड़े मामले में फरार अभियुक्तों की गिरफ्तारी के लिए रविवार को चलाए गए विशेष अभियान में दोनों जिला पुलिस के 56 अभियुक्तों को गिरफ्तार किया गया है। इस दौरान बघवा बेतिया पुलिस ने 1312.7 लीटर देसी और 33.64 देसी विदेशी 10 लीटर स्प्रिट, 3 बाइक और 1 सेलफोन जब्त किया है। एसपी ने बताया कि लगातार कार्रवाई की जाए तो शराब पर नकेल कसने के लिए पुलिस ने अपनी रणनीति में बदलाव कर दिया है। पुलिस शराब धंधेबाजों के खिलाफ कड़ा रुख अख्तियार कर लिया। शराब के धंधेबाजी में लिप्त लोगों के साथ उनके संरक्षण देने वाले सफेद पोशों को भी चिन्हित कर लिया जा रहा है। पीएमसीएच महामारी के इलाज के लिए वसूली किया, मरीजों को जबरन किया डिस्चार्ज। बिहार के सबसे बड़ा अस्पताल Patna medical college and hospital में डॉक्टर की मनमानी चरम पर है। यहां ब्लैक फंगस के इलाज में वसूली की जा रही। सोमवार को इसी मामले पर मरीज और डॉक्टरों के बीच जमकर मारपीट हो गई। परिजनों का आरोप है कि ब्लैक फंगस महामारी घोषित करने के बाद भी इलाज के नाम पर वसूली की जा रही। इसकी शिकायत करने पर डॉक्टरों ने पिटाई कर दी और शिकायत करने पर मरीजों को जबरन डिस्चार्ज कर दिया गया। घटना की शिकायत स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों के साथ मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से की गई। परिजनों का आरोप है कि मरीज की हालत अब पूरी तरह से ठीक नहीं हुई है, उसे जबरन सिर्फ मनमानी पर आवाज़ उठाने का डिस्चार्ज किया जा रहा है। मारपीट की घटना से पूरे वार्ड में हड़कंप मच गया है। पीड़ित परिजनों ने इस घटना की शिकायत सचिवालय में स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव के साथ मुख्यमंत्री से की। घर वालों का आरोप है कि सरकार मुफ्त में इलाज की बात करती है, लेकिन यहाँ कोई भी ध्यान नहीं दिया जा रहा है। पटना थाना में 4 महीने में 14 अपहरण, सिर्फ एक मामले में गिरफ्तारी। पटना में लोग दोहरी लड़ाई लड़ रहे हैं। एक तरफ कोरोना से बचाव तो दूसरी तरफ पुलिस से न्याय की लड़ाई लड़ रहे हैं। कोरोना काल में पटना पुलिस का चौंकाने वाला सच सामने आया। पटना के एक थाना अगमकुआं में 4 माह अपहरण के 14 मामले दर्ज किए गए हैं, जिसमें मात्र एक मामले में आरोपी की गिरफ्तारी की गई। 2 में पुलिस ने फाइनल रिपोर्ट लगा दी है, जबकि 11 मामलों में पीड़ित परिवार का दर्द सुनने के लिए पुलिस के पास टाइम नहीं है। पुलिस अब तक सिर्फ 23 जनवरी 2021 को ही सिर्फ दोनों मामलों में फाइनल रिपोर्ट लगा दी और 13 मई को ही घटना में मनोज नाम के आरोपित को गिरफ्तार कर जेल भेजा गया। सिर्फ इस मामले की चार्जशीट न्यायालय में सबमिट की गई। कोरोना के दौर में मामले की यह सुस्ती अन्य पीड़ितों पर भारी पड़ी है। एक तरफ पुलिस घटनाएं नहीं रोक पाई, दूसरी तरफ पटना के घटना के बाद पीड़ितों को न्याय नहीं दिला पा रही है। पंचायत चुनाव ईवीएम की बार कोटिंग शुरू। मोतिहारी जिले में होने वाले पंचायत चुनाव को लेकर जिला स्कूल स्थित ईवीएम कोषांग बारकोडिंग का काम शुरू कर दिया गया है। इस काम को लगभग 18 पदाधिकारी, 14 डाटा एंट्री ऑपरेटर व 60 मजदूर को लगाया जा रहा है। काम सुबह 9 बजे से शुरू कर दिया गया है, जिसे पंचायत चुनाव के साथ ही सभी ईवीएम मशीनों की समय पर बारकोडिंग का पूरा कार्य किया जाएगा। अक्टूबर माह तक पंचायत चुनाव होने की संभावना है। इससे मद्देनजर हुए ईवीएम के साथ ही काम तेजी से किया जा रहा है। 22 जुलाई तक 21,000 ईवीएम के बारकोडिंग के साथ ही किया जाएगा। 21,000 ईवीएम मशीन राजस्थान से मंगाई जाएगी, जिसका 22 जुलाई तक पूरा कर लिया जाएगा। साथ ही ईवीएम के प्रथम स्तरीय जाँच की जाएगी। इसमें मशीन के बारे में पता चला जाए कि कौन मशीन चल रही है तो किसको ठीक करना होगा। सीएम पेट्रोल डीजल की बढ़ती कीमत पर आपस में बात कर कोई रास्ता निकाले। पेट्रोल डीजल की बढ़ती कीमत पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सोमवार को कहा कि हम लोग आपस में बात करके कोई रास्ता निकालेंगे, देखा कि क्या इसमें किया जा सकता है। इन्होंने कहा कि हम हर रोज देख रहे हैं पेट्रोल डीजल की कीमतें बढ़ती ही जा रही है। जनता दरबार के दौरान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पत्रकारों के सवाल में जवाब दे रहे थे। सोमवार को पेट्रोलियम कंपनियों ने पेट्रोल डीजल के नए रेट जारी कर दिए। लगातार दूसरे दिन तेल के दाम में कोई बदलाव नहीं किया जा रहा है। Gaya में अवैध बालू के भंडारण पर पुलिस की बड़ी कार्रवाई। Gaya के बेलगंज थाना क्षेत्र के फाल्गु नदी से अवैध बालू खनन भंडारण परिवहन के विरोध अधिकारियों के दल द्वारा रविवार को व्यापक पैमाने पर छापेमारी की गई। छापेमारी में बड़ी मात्रा में अवैध बालू का भंडारण पाया गया। इस मामले में चिन्हित करते हुए 4 दर्जन से अधिक अवैध बालू कारोबारी के खिलाफ मामला दर्ज करते हुए 12,20,212 CFT अवैध बालू को जब्त किया गया है, जिसके मूल्य 4,83,02,120 रुपये आकर बताया जा रहा है। कारोबारी पर खनिज आपत्ति के नुकसान सहित 50,79,195 रुपये का जुर्माना किया जा रहा है। आज भी बारिश के आसार, 5 जिलों में मानसून का अधिक स्तर। मौसम विज्ञान केंद्र ने मंगलवार के लिए राज्य के अधिकांश हिस्सों के लिए येलो अलर्ट जारी कर दिया है। उत्तर बिहार के अधिकांश जिलों में भारी बारिश होने की उम्मीद जताई जा रही है। पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, सीवान, सारण और गोपालगंज प्रमुख है। पटना मौसम विज्ञान केंद्र के संजय कुमार का कहना है कि मानसून प्रदेश में भी सक्रिय है, इस कारण झमाझम बारिश हो रही है। वर्तमान में मानसून की ट्रफ लाइन राजस्थान के गंगा नगर से होकर अलीनगर, कानपुर, डाल्टनगंज, शांति निकेतन, चेरापूंजी तक गुजर रही है। इसका प्रभाव बिहार में भी देखा जा रहा है। इसके अलावा मध्य असम में चक्रवात की स्थिति बनी हुई है। 21 जुलाई के आसपास बंगाल की खाड़ी में कम दबाव का क्षेत्र बनने की उम्मीद है। इससे काफी लाभ मिल सकता है। राज्य में विभिन्न क्षेत्रों में झमाझम बारिश होने से प्रदेश के किसानों को बड़ी राहत मिल रही है। इस बार बकरीद का त्यौहार 21 जुलाई दिन बुधवार को मनाया जाएगा। ईद उल अजहा यानी बकरीद इस्लाम धर्म का दूसरा सबसे बड़ा त्यौहार होता है। बकरीद इस्लामिक कैलेंडर के अनुसार 12वें महीने की 10 तारीख को मनाया जाता है। बकरीद का त्यौहार रमजान की महीने खत्म होने के 70 दिन के बाद मनाया जाता है। इस दिन नमाज पढ़ने के बाद कुर्बानी दी जाती है। भारत में इस बार बकरीद का त्यौहार 21 जुलाई दिन बुधवार को मनाया जाएगा। खबरों के अनुसार दिल्ली स्थित जामा मस्जिद के नायब शाही इमाम सैयद साबान बुखारी ने ईद उल अज़हा 21 जुलाई को मनाने की घोषणा की है। बकरीद 21 जुलाई को पूरे देश में मनाई जाएगी। ईदगाहों और प्रमुख मस्जिदों में ईद उल अज़हा की विशेष नमाज सुबह 6 बजे से लेकर 10 बजे 30 मिनट तक अदा करने की तैयारी चल रही है। वहीं कोरोना संक्रमण के कारण पिछले साल लोगों को घर में ही नमाज अदा करनी पड़ी थी, लेकिन इस बार लोगों को ईदगाहों और मस्जिदों में जमात के साथ नमाज अदा करने की उम्मीद है। बकरीद के दिन सुबह में नमाज अदा करने के साथ ही ईद मनाने की शुरुआत हो जाती है। इस्लाम अपने अनुयायियों को खुशी के मौके पर गरीबों को नहीं भूलने की सीख देते हैं। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल के जवाब आप में से बहुत से यूजर्स ने हमें कमेंट करके दिया, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर्स के जवाब अच्छे लगे उनके नाम है कन्हैया कुमार, टिनटिन ओझा और मनीष शर्मा। आप हमारे सवाल के जवाब देते रहे, हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज के सवाल कुछ इस प्रकार है। क्या राज्य के 300 से अधिक निजी नर्सिंग संस्थान जो सरकार का आदेश नहीं मानते, इन पर जल्द कार्रवाई होनी चाहिए? अपने जवाब हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। कल की खबरों के लिए हमारे साथ ज़रूर रहे। अगर ये वीडियो आप हमारे YouTube पर देख रहे हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। और अगर आप ये वीडियो हमारे Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद।